सिद्धु मुसे वाला के गुजरने के दो साल बाद अब उनके माता पिता के घर फिर से किलकारी गुंजी है सिद्धु मुसे वाला की मा ने भटिंडा के अस्पताल में एक बच्चे को जनम दिया है अस्पताल से तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल हैं जिसे देखने के बाद फैंस का खुशी का ठिकाना नहीं है आपको बता दें पंजाबी सिंगर सिद्धु मुसे वाला की मा चुरन कौर 58 साल की उमर में दूसरी बार प्रेगनेंट थी कुछ दिन पहले ही उनकी प्रेगनेंसी की खबर सोशल मीडिया पर सामने आई थी वहीं अब उनके हॉस्पिटल में बच्चे को जन्म देने की खबर सामने आई मुसे वाला के पिता बलकौर सिंग ने खुद तस्वीर शियर कर इसकी जानकारी दी है और अब कुछ नई तस्वीरे बे सामने आ चुकी है जिसमें साब देखा जा सकता है कि अस्पताल का सभी स्टाफ मेंबर सिद्धू मुसे वाला के पिता बलकौर सिंग के साथ मिलकर केक कटिंग करता नजर आ रहा है इन तस्वीरों में हॉस्पिटल के बहुत सारे प्यारे मुमेंट हैं जो कैद हुए हैं जिसमें देखा जा सकता है कि सिद्धू मुसे वाला के फादर को जब नर्स उनका बेबी थमाती हैं तो वो खुशी से जूम उटते हैं और एक पिता के तौर पर बच्चे को एक चमच से दूद पिलाते हुए भी नजर आते हैं इसके लाबा सिद्धू मुसे वाला के छोटे भाई की मा यानि चरंकौर को भी इस वीडियो में देखा जा सकता है उनके चहरे पर इस बच्चे के आने के खुशी का ठिकाना नहीं है इसके लावा कुछ तस्वीरों में सिद्धू मुसा वाला के पिता केक कटिंग करते हुए भी नजर आ रहे हैं वही इन तस्वीरों में एक खास तस्वीर और भी है जिसमें सिद्धू मुसा वाला नजर आ रहे हैं और लिखा गया है Legends Never Die आपको बता दे सिद्धू मुसा वाले के छोटे भाई का जन्म जिंदल हार्ट इंसिट्यूट एंड बेबी केर सेंटर में हुआ है जो की भटिंडा में मौजूद है इससे पहले खबर थी कि सिद्धू मुसा वाला की मा जुड़वा बच्चों को जन्म दे सकती है बीते दिनों ये खबर आई थी कि IVF की मदद से उमर केस पड़ाओ पर उन्होंने प्रेगनेंसी प्लान की है एक लोते चिराग सिद्धू मुसा वाला के निधन के बाद उनके माता पिता अकेले पड़ गए जिसके बाद उनके पेरेंट्स ने IVF तक्नीक की मदद से घर के वारिस की आस को पूरा किया फिलाल सोशल वीडिया पर सिद्धू मुसा वाला के चोटे भाई की काफी चर्चा हो रही है आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में हमें कॉमेंट सेक्षन में लेकर जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें करेंगे करेंगे इस बारे में दोलें